हम बनाएंगे lauki ki paneer ki sabji, जो कि बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी है। अगर आपके घर पे पनीर नहीं है तो आप लौकी को ही पनीर बना सकते हैं, वो भी घर पर। अगर आप lauki ki paneer की ये सब्ज़ी बना लेंगे ना तो बार बार बनाकर खाना पसंद करेंगे, इतना टेस्टी लगता है। तो इसे आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करना, पसंद आ जाए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए बनाते हैं। तो lauki ka paneer बनाने के लिए हमें चाहिए लौकी। तो हमें इतना लौकी का इस्तेमाल नहीं करना है, थोड़े से ही लौकी का इस्तेमाल करना है। ये बहुत बड़ा लौकी था तो हमने इसमें से थोड़े से ही लगभग हाफ के जी जितना लौकी हमने इसमें इस्तेमाल किया है। तो इतना ही लौकी का इस्तेमाल करना है, बाकी लौकी को हम कट करके साइड में हटा देंगे। और पनीर बनाने के लिए ना आप लोग कोई भी लौकी का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर गोल वाली लौकी हो या फिर इस तरीके के लंबे वाली लौकी। तो हमें इतना ही लौकी का इस्तेमाल करना है। तो इसको अब हम सबसे पहले छील लेंगे सब्जी छीलने वाले से, या फिर चाकू से छीलना चाहते हैं तो चाकू से भी छील सकते हैं। मैं आप सबको फिर से याद दिला दूँ, प्लीज़ मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मेरी रेसिपी कैसी लगी, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा ताकि हर किसी को पता चले कि लौकी से भी पनीर बन सकता है घर पर बिना किसी टेंशन झंझट की। अब इसको हम रफली कट कर लेंगे। मैंने इसे ही गोल गोल कट किया है। अब इसको हम इस तरीके से छोटे छोटे पीसेस में रफली कट कर लेंगे। ज़रूरी नहीं है कि किस तरीके से हमें इसको कट करना है, किसी तरीके से आप इसको कट कर सकते हैं। अब इसको डालेंगे एक ग्राइंडिंग जार में। सारे लौकी, कटे हुए लौकी को हम डाल देंगे ग्राइंडिंग जार में। ग्राइंडिंग जार में डालकर इसको बस पीस लेना है, इसमें कुछ भी चीज़ नहीं डालना है, इसको ऐसे ही पीस लेना है। तो ये देखिए मैंने इसको पीस लिया है। तो अब इस एकदम एकदम फाइन पेस्ट हमें इसका तैयार करना है। तो इस तरीके से ये देखिए, अब इसमें कुछ फ्लेवरफुल चीज़ और भी ऐड करेंगे। तो इसमें डालेंगे एक चम्मच मिल्क पाउडर, क्योंकि पनीर पनीर में मिठास रहता है उसके लिए, और इसमें दो चम्मच दही। पनीर में खटास रहती है, खटास लाने के लिए इसमें डालेंगे दही दो चम्मच। अब इसमें ना नमक डाल दीजिएगा, क्योंकि मैंने पहले नमक डाला था तो वीडियो स्किप हो गया है। तो इसमें थोड़ा सा नमक डाल दीजिएगा, आधी छोटी चम्मच। अब इसको ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए ग्राइंड इतना महीन करना है ना, एकदम बारीक सा पेस्ट बना लेना है इसका। इसमें पानी वानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है, इसको ऐसे ही पीस लेना है। अब इसे दूसरा बर्तन में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये देखिए मैंने इसको दूसरा बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है। मैंने इसमें एक बूंद भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। अब इसके बाइंडिंग के लिए चाहिए आधा कटोरी यानी हाफ कटोरी चावल का आटा। आप चाहो तो बेसन से भी बना सकते हो या फिर मैदे से भी बना सकते हो, लेकिन चावल के आटा से जो है टेस्ट ना बहुत ही अच्छा आता है, एकदम पनीर के जैसा। अब चावल के आटे अच्छे से मिक्स कर देंगे। दो पिंच डालेंगे इसमें मीठा सोडा, जिसे खाने वाले सोडा भी कहा जाता है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे हल्के हाथों से। तो ये देखिए इसका कंसिस्टेंसी देख लीजिए, इतना थिक रहना चाहिए। इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। अब एक प्लेट लेंगे इसे जमाने के लिए, उसमें थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे।
ऑयल लगाकर सारे लौकी के मिक्सचर को इसमें डाल देंगे। लौकी का पेस्ट जो हमने तैयार किया था उसको इसमें डाल देंगे और एकदम इक्वल कर देंगे, बराबर कर देंगे ताकि ये दिखने में अच्छे दिखे। इस तरीके से हमें स्पैचुला से या फिर चम्मच के या फिर चाकू की मदद से इसे इक्वल कर लेने हैं। मैं आप सबको फिर से याद दिला दूँ, प्लीज़ मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अब मैंने पहले ही गैस पर पानी चढ़ा दिया था गर्म होने के लिए, तो पानी पूरी तरीके से गर्म हो चुका है। अब इसमें इस तरीके से कटोरी रख दें, इस तरीके से कटोरी या फिर आपके पास स्टैंड हो कोई तो वो इस तरीके का स्टैंड आता है, तो अगर आपके पास स्टैंड हो तो स्टैंड भी रख दीजिएगा या फिर कोई कटोरी बीच में रख सकते हैं जैसे मैंने बताया। अब उसके ऊपर से जो हमने लौकी का मिक्सचर तैयार किया है प्लेट में रखकर वो इसमें डाल देंगे। आठ से दस मिनट के लिए इसे हम स्टीम करेंगे। आठ से दस मिनट के लिए, ज़्यादा नहीं। ये मैंने कांटे से उठाया है ना, चिमटे से, तो चिमटे का मार्क इसमें लग गया है, तो थोड़ा उसको इक्वल कर देते हैं। अब इसे आठ से दस मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर हमें इसे स्टीम करना है। आठ से दस मिनट, ज़्यादा नहीं, आठ से दस मिनट के लिए हमें इसको स्टीम करना है। तो ये देखिए आठ से दस मिनट के बाद एकदम पूरी तरीके से फूल कर रेडी हो चुका है। अब इसे चेक करने के लिए इस तरीके से चाकू लेंगे और बीच सेंटर में डालकर चेक करेंगे कि चिपचिपा नहीं ना है। तो अगर चिपचिपा रहता तो चाकू में लग कर आता, लेकिन नहीं है, पूरी तरीके से परफेक्ट है। अब इसको हम निकाल कर ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये देखिए इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। अगर आप फ्रीजर में रखना चाहें तो फ्रीजर में या फिर रूम टेम्परेचर पर रख दीजिएगा। पूरी तरीके से चिल्ड हो जाए, ठंडा हो जाए। ये देखिए पूरी तरीके से ठंडा हो चुका है। मैं हाथ से छू रही हूँ तो बहुत ही हम इसे छू सकते हैं, बहुत ही ठंडा हो, एकदम पूरी तरीके से ठंडा हो गया है। उसके बाद चाकू के मदद से इस तरीके से हमें इसको डिमोल्ड कर लेना है। मैं आप सबको फिर से याद दिला दूँ, प्लीज़ मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब इसको पनीर के पीसेस जितना छोटे-छोटे हमें इसको कट कर लेना है। आप लोगों को पता चल रहा होगा कि कितना स्मूथली ये कट रहा है, बहुत ही स्मूथली। ये देखिए चाकू लग रहा है, बहुत ही स्मूथली ये कट रहा है। तो इस तरीके से आप लोग लौकी का पनीर की सब्ज़ी बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। अगर आपके घर पर पनीर नहीं है तो लौकी का सीज़न है, बहुत ही सस्ते में ये आप बना सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेस में हमें इसको कट कर लेना है। अपने आप ये प्लेट से निकल रहे हैं, मैं काट रही थी तभी। तो ये देखिए कितना सॉफ्ट है ये, बहुत ही ज़्यादा ये lauki ki paneer बनके बहुत ही सॉफ्ट। अगर आपके घर में बच्चे नहीं खाते हैं ना ये लौकी, तो इस तरीके से लौकी बना कर देंगे तो बच्चे एक एक किलो लौकी एक ही बार में खा जाएंगे। इतने टेस्टी लगते हैं ये, उनको पता ही नहीं चलेगा कि आपने इससे लौकी से बनाया है कि ये सच में दूध वाली पनीर है, कोई फ़र्क ही पता नहीं चलेगा। तो अगर आपके घर में बच्चे लौकी नहीं खाते हैं ना, तो इस तरीके से आप लोग लौकी का ज़रूर पनीर बना करके खिलाइएगा, उनको सबको बहुत पसंद आएगी। इतना ज़्यादा सॉफ्ट और यमी लगता है ना, मुंह में जाते ही घुल जाने वाली है ये रेसिपी। इसे आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करना, पसंद आ जाए तो लाइक शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मैंने इसको सारे पनीर को प्लेट में निकाल लिया है।
ये देखिए कितना सॉफ्ट है, हाथ से छूने पे ही पता चल रहा है कितना सॉफ्ट है। इसे साइड में रखते हैं। चलिए इसका ग्रेवी बनाते हैं। इसका ग्रेवी बनाने के लिए हमें चाहिए दो प्याज। दो प्याज चाहिए। तो पनीर की मतलब पनीर आप खाना भूल जाओगे, इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है लौकी का पनीर। इस तरीके से आप लोग ज़रूर ट्राई करना। अब इस प्याज को छोटे-छोटे रफली हम कट करके इसमें डाल देंगे। इसके साथ दो टमाटर, दो प्याज और दो टमाटर ग्रेवी के लिए। दो टमाटर को भी हम इस तरीके से रफली कट करके उसमें डाल देंगे। मैं आप सबको फिर से याद दिला दूँ, प्लीज़ मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। एक इंच अदरक कट करके इसमें डाल दें। इसके साथ दो हरी मिर्च टेस्ट के लिए बहुत ही अच्छा लगता है। चार से पाँच लहसुन की कली। अगर आप लहसुन अदरक नहीं खाते हैं तो टोटली उसे आप स्किप कर सकते हैं, हटा सकते हैं। इसे हम पीस लेंगे। तो ये देखिए पीस कर हमारा पेस्ट रेडी हो चुका है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे चढ़ाएंगे कढ़ाई, उसमें डालेंगे दो बड़ा चम्मच तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाए, दो तेज पात, आधी छोटी चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच जीरा, इसके साथ दो पिंच हींग। इन सबको अच्छे से भून लेंगे। जैसे ही हल्का ब्राउन हो जाए उसके बाद हमें इसमें और भी चीज़ें ऐड करनी है। तो ये हल्का ब्राउन हो जाए उसके बाद ये देखिए फ़ोरन हमारे चटक चुके हैं। अब जो हमने टमाटर और प्याज का पेस्ट बनाया था वो इसमें डाल देंगे। ये देखिए हमने टमाटर और प्याज का पेस्ट जो बनाया था इसमें डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। अच्छे से इसको मिक्स कर देना है। अब इसी के साथ डालेंगे मसाला, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर कलर के लिए, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो लाल मिर्च पाउडर कम कर दीजिएगा। धनिया पाउडर एक चम्मच, स्वाद के अनुसार नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से देख लीजिएगा, क्योंकि मैंने पहले पनीर में नमक डाला था तो उसी के हिसाब से। अभी इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे, क्योंकि टमाटर के साथ ही हमारे मसाले पक जाएंगे, इसीलिए मैंने इसी के साथ डाल दिया। थोड़े से मैंने दो से तीन चम्मच पानी ग्राइंडिंग जार में धोकर इसमें डाल दिया है ताकि मसाले बर्बाद ना हो। अब इनको ढक देंगे हम तीन से चार मिनट के लिए। मसाले हम भून लेंगे ढककर मीडियम टू लो फ्लेम पर। मीडियम टू लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट में हमारे मसाले अच्छे से भून जाते हैं। तो ये देखिए तीन से चार मिनट में हमारे मसाले अच्छे से भून कर रेडी हो चुके हैं। ऑयल सेपरेट हो चुका है, दिख रहा होगा आप लोगों को ऑयल पूरी तरीके से सेपरेट हो चुका है। हमारे मसाले भून कर रेडी हो चुके हैं, लेकिन हम थोड़ा इसको और भी भूनेंगे ताकि और भी ज़्यादा टेस्टी लगे ये। तो हल इसे हल्के हाथों से मिक्स कर देंगे। फिर से इसे ढककर एक मिनट के लिए हम एक मिनट के लिए और इसको पका लेंगे।
एक मिनट के लिए टोटली मसाले पकाने में आपको पाँच मिनट का समय जाएगा। तो ये देखिए एक मिनट और मैंने पाँच मिनट मसाले को भुने हैं। तो ये देखिए मसाले हमारे पूरी तरीके से पक कर रेडी हो चुका है। अब इसमें डालेंगे पानी ग्रेवी के लिए। अगर आप जितना ग्रेवी डालना चाहते हैं उतना डाल सकते हैं। मैं दो कप इसमें पानी डाली हूँ। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी की ज़रूरत है तो इसमें ज़्यादा पानी डाल सकते हैं। गरम मसाला पाउडर एक चम्मच या फिर आधी छोटी चम्मच। चम्मच मेरा छोटा था तो मैंने आधी छोटी चम्मच डाला है। कसूरी मेथी दो चम्मच। कसूरी मेथी को मैंने तवे पर पहले गरम कर लिया था, उसके बाद इस तरीके से हाथों से क्रश करके इसमें डाल देंगे। अब इसको हम ढक कर छोड़ देंगे जब तक इसमें बॉयल नहीं आ जाता है तब तक के लिए। तो ये देखिए ग्रेवी में बॉयल आ चुका है। अब इसमें हम डालेंगे पनीर। जो हमने पनीर बनाया था ना, lauki ka paneer, वो lauki ka paneer इसमें डालेंगे और इसको अच्छे से हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। इसको ज़्यादा मिक्स नहीं करना है, हल्के हाथों से मिक्स करेंगे, ढक देंगे लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए इसको गैस पर। दो मिनट के बाद ये पूरी तरीके से पनीर की सब्ज़ी बनकर रेडी हो जाता है। तो ये देख दो मिनट में हमारा सब्जी बनकर रेडी हो चुका है। बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी, बिना दूध के पनीर की सब्ज़ी बनकर रेडी हो चुका है। इस तरीके से आप लोग पनीर की सब्ज़ी ज़रूर ट्राई करना। ये देखिए कितना अच्छा दिख रहा है ना, बहुत ही अच्छा दिख रहा है, बहुत ही सॉफ्ट बना है ये लौकी की पनीर की सब्ज़ी। अब इस स्टेज पर हम क्या करेंगे ना, बहुत ही हल्के हाथों से इसको अब गैस को करेंगे बंद, गैस बंद कर देंगे। अब इसको हम दो मिनट के लिए इसे ही छोड़ देंगे। दो मिनट के बाद हम इसे सर्व करेंगे। ये देखिए, वाह, देखने में ही पता चल रहा था कि ये पनीर है या फिर lauki ki sabji की पनीर है। बहुत ही टेस्टी लग रहा था। मेरा तो मुंह से पानी आ रहा था। मैं तो सबसे पहले खा ली थी, उसके बाद मैं <laughs> इसे सर्विंग बाउल में निकाली थी। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत ही ज़्यादा यमी लग रहा था। तो इस तरीके से आप लोग लौकी का पनीर बनाकर बच्चों को दे सकते हैं या फिर एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करना। पसंद आ जाए तो लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।